प्रिज्म किसे कहते हैं वो ध्यान से सुनिएगा आप लोग। बोल रहे हैं किसी कोण पर झुके दो समतल पृष्ठ, जैसा कि यहाँ पर भी देख रहे हैं एक प्रिज्म है, एक यहाँ भी देख रहे हैं ये प्रिज्म है, है ना। तो ये वाला जो आप देख रहे हैं कि ये पृष्ठ है, एक इसके पीछे वाला पृष्ठ, देखिए एक ये वाला पृष्ठ है, एक इसके पीछे वाला पृष्ठ है ना। तो ये पृष्ठ जो है किसी कोण पर ऐसे झुका हुआ रहता है, किसी कोण पर क्या आता है, तो किसी कोण पर झुका हुआ दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे हुए पारदर्शक माध्यम को, तो ये जो एरिया है ये पारदर्शक माध्यम है, क्या ये, तो घिरे पारदर्शक, घिरे हुए पारदर्शक माध्यम को हम लोग क्या कहते हैं, प्रिज्म कहते हैं। क्या बोलते हैं? तो प्रिज्म में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये वाला पूरा सतह जो है से प्रिज्म है। प्रिज्म का टोटल सतह पाँच होते हैं। कितने होते हैं? जैसा कि ध्यान से देखिए, एक देखिए ये हुआ, एक ये हुआ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच सतह है ना। जैसे मैं एक इसके सामने वाला दिखाई दे रहा है आपको, एक इस, इसको पीछे वाला दिखाई दे रहा होगा, एक ये सामने वाला दिखाई दे रहा होगा, और एक इसके पीछे वाला भी रहेगा, और एक इसका जो नीचे आधार है, ये ना आधार, आधार हुआ। तो टोटल कितने सतह होते हैं इसमें? पांच सतह होते हैं। कितने सतह होते हैं? पांच सतह होते हैं। और ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये, ये आपका पर अपवर्तक सतह कहलाता है। जैसे कि ये वाला देख रहे हैं ना, ये क्या कहलाता है? अपवर्तक सतह कहलाता है। क्या कहलाता है? यानी यहीं से क्या होगा, उसके बाद हम लोग देखिए यहाँ पर ये कोई ना कोई तो एंगल बना के दोनों खड़ा होगा ना, तो इस एंगल को, इस कोण को हम लोग बोलते हैं प्रिज्म का कोण। क्या बोलते हैं? प्रिज्म का, जिस कोण पर दोनों पृष्ठ झुके हुए होते हैं, जिस कोण पर दोनों पृष्ठ झुके हुए रहते हैं, उस कोण को हम लोग प्रिज्म का कोण बोलते हैं, प्रिज्म का कोण बोलते हैं। और ये जो सतह आप देख रहे हैं, इस सतह को हम लोग अपवर्तक सतह बोलते हैं। क्या बोलते हैं? या अपवर्तक कोर, सॉरी अपवर्तक कोर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ये वाला जो कोर है उसको क्या बोलते हैं? और ये जो एरिया देख रहे हैं आप, इस एरिया को हम लोग बोलते हैं प्रिज्म का मुख्य काट, प्रिज्म का, प्रिज्म का मुख्य काट, है ना जी, प्रिज्म का मुख्य काट बोलते हैं। तो यहाँ पर और ये जो नीचे वाला देख रहे हैं, ये, ये प्रिज्म का आधार है। ये प्रिज्म का क्या है? आधार।
प्रिज्म का ये क्या हो गया? आधार हो गया। तो प्रिज्म के बारे में हम लोग देख लिए कि सतह इसमें कितने होते हैं? सतह पाँच होते हैं। और यहाँ पर एक बात ध्यान दीजिए कि ये जो कोण बन रहा है, ये जो त्रिभुज है, ये समबाहु त्रिभुज बनता है। कौन सा त्रिभुज बनता है? तो समबाहु त्रिभुज में आप लोग को मालूम होना चाहिए कि प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है कि 60 डिग्री का होता है? 60 डिग्री। अगर समकोण होता तो 90 ना, तो यहाँ प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होगा? 60 डिग्री का होगा। तो इसीलिए यहाँ प्रिज्म का जो कोण होता है, यह प्रिज्म का कोण का मान कितना होता है? 60 डिग्री होता है। कितना होता है? क्लियर है? यहाँ पर कोई अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको ये पूछा जाएगा कि प्रिज्म में सतहों की संख्या कितनी होती है? कितने? पाँच होते हैं। और इसमें अपवर्तक जो कोण यानी प्रिज्म का जो कोण बनता है वो कितना डिग्री का होता है? कितना डिग्री का? 60 डिग्री का होता है। अब देखिए ये जो कांच का बना हुआ है, तो कांच का बना हुआ तो प्रकाश तो आर पार होगा ना, तो इसी कोर से प्रिज्म का अपवर्तन होता है। तो इसीलिए इस इस कोर को हम लोग बोलते हैं अपवर्तक कोर। क्या बोलते हैं? तो प्रिज्म के बारे में अच्छे समझ गए हैं। प्रिज्म किसे कहते हैं ये भी समझ में समझ में आ गया। किसी कोण पर झुके दो समतल पृष्ठों के बीच घिरे हुए पारदर्शक माध्यम को प्रिज्म कहते हैं। क्लियर है ना? अब हम लोग देखेंगे प्रिज्म से प्रकाश का अपवर्तन कैसे होता है। हम लोग अब पहले देख लेते हैं कि प्रकाश का अपवर्तन मुख्य काट से किस प्रकार से होता है, उसके बारे में हम देख, उसके बाद दिखाएंगे कैसे पर अपवर्तन होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग मुख्य काट जो होता है समबाहु त्रिभुज होता है उसको छाप लेते हैं, जो लगभग इस प्रकार के था, था ना जी? कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ देखिए ध्यान से कि प्रकाश की किरणें किस प्रकार आती है और कैसे रिटर्न हो जाती है, इसको ध्यान से देखिएगा आप लोग। यहाँ देखिए मुख्य काट से किस प्रकार से प्रकाश का अपवर्तन होता है। तो मान लीजिए कि ये प्रकाश जा रही है, हाँ जी, तो प्रकाश जहाँ पर टकराती है वहाँ उस बिंदु को आपतन बिंदु बोलते हैं। तो आपतन बिंदु पर क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर प्रकाश जब यहाँ पर टकराई तो इसको आपतन बिंदु बोलते हैं ना बाबू। अब यहाँ पर देखिए क्या करेंगे हम, एक लंब खींच लेंगे। क्या कर लेंगे हम, लंब खींच लेंगे। तो आप लोग जानते हैं जब प्रकाश किरणें विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर क्या हो जाएगी, तो प्रकाश किरणें ऐसे निकले, लेकिन जाना चाहिए था इसको देखिए इस तरह से, ऐसे नहीं निकलना चाहिए था। यहाँ निकलने के बाद यहाँ आई तो यहाँ भी एक अभिलंब हम लोग खींच लेते हैं, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। ये जो अभिलंब है जब प्रकाश किरणें इधर आई है फिर यहाँ से ऐसे निकल रही है, फिर क्या हुआ कि ये विरल सघन माध्यम से फिर कहाँ चला आया, तो विरल माध्यम में आता था अभिलंब से दूर हट जाता है, तो इस प्रकार निकल जाता है प्रकाश किरणें, निकलता है ना। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, और ये वाला लग रहा है कि प्रकाश किरण इधर से आ रहा, आ रहा है ना। तो ये देखिए आपतित किरण, ये अपवर्तित किरण, ये हो गया निर्गत किरण, ये हुआ अपवर्तित किरण, और ये हुआ आपतित किरण, और ये क्या हुआ? निर्गत किरण। तो ध्यान से देखिए कि प्रकाश जो है से इस प्रकार से जा रही थी, आपतन बिंदु से टकराने के बाद हल्का सा मुड़ गई। क्योंकि हम जानते हैं कि जब प्रकाश किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पथ से हल्का विचलित हो जाती है। तो अपने पथ से हल्का क्या हो गई? विचलित हो गई। और फिर जब हुआ सघन से विरल माध्यम, फिर जब माध्यम चेंज हुआ तो फिर ये अपना पथ क्या कर लिया? विचलित कर लिया। तो हम लोग यहाँ जानते हैं विचलन की जो घटना होती है एक नियम को पालन करते हुए होता है। क्या होता है कि अगर वो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। तो मान लीजिए कि अगर अभिलंब है, ये क्या है? अभिलंब है, तो ये क्या हो जाएगा? अभिलंब की ओर मुड़ेगा कि नहीं मुड़ेगा? तो यहाँ देख रहे हैं कि अभिलंब की ओर मुड़ गया। फिर हम ये जानते हैं कि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जब प्रकाश किरणें जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। अभिलंब इधर है तो और इधर नहीं ना होगा जी, या नीचे की ओर आ गया, यानी अभिलंब से दूर हट जा रहा है। तो इस प्रकार से प्रकाश का अपवर्तन हो रहा है। इस प्रकार से क्या होता है? प्रकाश का अपवर्तन होता है। एक बात देखिए कि यहाँ पर इसको प्रकाश निकलना चाहिए था ऐसे, और निकल जा रहा है इस तरह से। तो ये क्या हुआ कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो विचलित हुआ है ना। तो ये जो कोण है, इस कोण को हम लोग विचलन कोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विचलन कोण। क्या बोलते हैं इसको? यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं, इस कोण को क्या बोलेंगे? विचलन कोण बोलेंगे। समझ में आ गया बढ़िया से? कोई दिक्कत? प्रकाश किरणें इधर जाती है और ये लगभग आधार के समांतर होती है। समांतर होकर के फिर कैसे निकल जाती है? अभिलंब से दूर होते हुए क्या हो जाती है? बाहर निकल जाती है। तो इस प्रकार से प्रकाश का अपवर्तन होता है। इस प्रकार से क्या होता है? प्रकाश का अपवर्तन होता है बाबू। तो ये था प्रिज्म का मुख्य काट से प्रकाश का अपवर्तन। अगर इसमें श्वेत प्रकाश को गुजारा जाए तो श्वेत प्रकाश जो होता है अपवर्तन के बाद सात रंगों में विभक्त हो जाता है। कितने रंगों में विभक्त होता है? और सात रंगों में विभक्त होने की घटना को हम लोग बोलते हैं प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। श्वेत प्रकाश को सात रंगों में विभक्त होने की घटना को क्या बोलते हैं? वर्ण विक्षेपण कहते हैं। क्या बोलते हैं? वर्ण का मतलब हम लोग प्रकाशों का रंग और विक्षेपण का मतलब बटना। विक्षेपण का मतलब क्या होता है? यानी प्रकाश जो श्वेत प्रकाश जो होते हैं सात रंगों का मिश्रण होता है, ये मालूम है ना आप लोग को? सूरज का प्रकाश जो श्वेत होता है वो कितने रंगों का मिश्रण है? सात रंगों का मिश्रण है। और ये सात रंगों में विभक्त जब हो जाती है, ये प्रिज्म के द्वारा होता है। किसके द्वारा? तो सात रंगों में विभक्त होने की घटना को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। क्या बोलते हैं? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। और जिस पट्टी पर सात रंगों में विभक्त होती है, उस पट्टी को हम लोग स्पेक्ट्रम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? या वर्णपट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? वर्णपट या स्पेक्ट्रम बोलते हैं। तो अब हम लोग देखेंगे कि सूरज का प्रकाश सात रंगों का मिश्रण कौन-कौन है और कैसे यह सात रंगों में विभक्त होती है, इसके बारे में हम लोग अब देखेंगे। और सात रंगों के विभक्त हो जाती है तो उसको शॉर्टकट में बैजानी पिनाला कहते हैं। क्या बोलते हैं? बैजानी पिनाला। तो अब यहाँ पर देखिए, अब ध्यान से, ये प्रिज्म में लिखा हुआ दिखाई दे रहा है आप लोगों को, साफ साफ प्रिज्म में दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर देखिए कि व्हाइट लाइट यानी सूरज का प्रकाश, सूरज का प्रकाश जब प्रिज्म से गुजारा गया तो प्रिज्म से गुजारने के बाद ये विभिन्न सात रंगों में क्या हो गया? बट गया ना जी, विभिन्न सात रंगों में बट गया। तो देखिए यहाँ पर सात रंगों में विभक्त होने की घटना को हम लोग क्या बोलते हैं? वर्ण विक्षेपण। यानी यहाँ पर क्या हो रहा है? श्वेत प्रकाश का वर्ण विक्षेपण हो रहा है। क्या हो रहा है? जो सात रंगों में बटा हुआ, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, और एक और कहाँ गया? तीन तीन छह गो है जी। इसमें एक वो प्रकाश की किरण नहीं है जो कि जामुनी है ना जी, जामुनी इसमें नहीं है। बाकी देखिए अगला में हम दिखा देंगे, ये देखिए है ना, इसमें देखिए सातों रंग मिला है, सातों रंग है ना, इंडिगो उसमें नहीं था, इसमें है। तो ये क्या है? श्वेत प्रकाश का वर्ण विक्षेपण हो रहा है सात रंगों में, किसके द्वारा? तो प्रिज्म के द्वारा। किसके द्वारा? तो आप यानी यहाँ कह सकते हैं कि सूरज का जो प्रकाश होता है वो कितने रंगों का मिश्रण होता है? सात रंगों का। कौन कौन? Red, orange, yellow, green, blue, indigo और वायलेट होता है ना। तो ये सात रंगों का मिश्रण होता है। इसको संक्षेप में हम लोग बोलते हैं बैजानी पिनाला। बै से बैगनी, जा से जामुनी, नी से नीला, ह से हरा, पी से पीला, ना से नारंगी और ला से लाल। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या है, रेड मिल गया, ला मिल गया ना। ऑरेंज, ऑरेंज को क्या बोलते हैं हम लोग? नारंगी मिल गया ये आप लोग को। उसके बाद येलो मिला, उसके बाद हरा मिला, उसके बाद नीला मिला, उसके बाद जामुनी मिला, उसके बाद क्या मिला? बैगनी। अब इसको नीचे से पढ़ ली तो बैजानी पीनाला हो गया कि नहीं हो गया? नीचे से अगर इसको पढ़ेंगे तो बैजानी पीनाला, तो इसको हम लोग संक्षेप में बोलते हैं बैजानी पीनाला। क्या बोलते हैं?
देखिए, ये वाला जो सतह है, ये आपका स्पेक्ट्रम है। ये क्या है? स्पेक्ट्रम है। क्या है? यानी इसी पट्टी पर श्वेत का प्रकाश का जब वर्ण विक्षेपण हुआ तो सात रंगों में विभक्त हो गया ना जी। तो हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेक्ट्रम किसे कहते हैं? श्वेत के प्रकाश, श्वेत प्रकाश जिस पट्टी पर सात रंगों में विभक्त हो जाती है, उस पट्टी को हम लोग क्या बोलेंगे? वर्ण विक्षेपण बोलेंगे, स्पेक्ट्रम बोलेंगे या वर्णपट बोलेंगे। क्या बोलेंगे? और जिस प्रक्रिया द्वारा सात रंगों में विभक्त हो रहा है उस घटना को क्या बोलेंगे? वर्ण विक्षेपण बोलेंगे। क्या बोलेंगे? तो प्रिज्म के बारे में अच्छे समझ में आ गया होगा आप लोग को। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हम लोग तरंग दैर्ध्य देख लेंगे कि सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसका होता है? लाल का, और सबसे कम होता है बैगनी का। किसका होता है? लाल का सबसे अधिक और बैगनी का सबसे, तो कितना होता है देख लीजिए ध्यान से, कितना दिया हुआ है? 610 से 800 तक। और बैगनी का कितना होता है? 400 से 435 तक होता है। और इसी के कारण सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य लाल दिखाई देता है। सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य लाल क्यों दिखा दे, दिखाई देता है? तो बोलेंगे प्रकाश लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, इसलिए ये हमको दिखाई देता है ना। चलिए देखिए यहाँ पे रेड का तरंग दैर्ध्य है 610 से 800 नैनोमीटर, ऑरेंज का है पाँच सौ पंचानवे से 610 नैनोमीटर, येलो का है 580 से पाँच सौ पंचानवे नैनोमीटर, ग्रीन का है 500 से 580 नैनोमीटर, ब्लू का होता है 480 से 500 नैनोमीटर, इंडिगो का है 435 से 480 नैनोमीटर, और यहाँ पर पर्पल है जी, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? बैगनी है ना, इसका है 400 से 435 नैनोमीटर होता है ना। तो एनएम का मतलब नैनोमीटर है, क्या है? तो यहाँ पर क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ जाता है, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो बोलेंगे रेड का। और किस रंग का सबसे कम होता है? अब लाल रंग का तरंग दैर्ध्य कितना होता है? तो बुक में कुछ अलग भी दिया हुआ होगा, है ना, 700 समथिंग दिया हुआ रहता है, तो उसको देख लीजिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत? आगे बढ़िए। अब अब हम लोग लेंस के बारे में देखें, प्रिज्म के बारे में और ज़्यादा यहाँ नहीं पढ़ना है। जब तीसरा लेसन हम लोग पढ़ेंगे तो प्रिज्म के बारे में वहाँ पर डिटेल पढ़ना है। प्रिज्म के बारे में तीसरा लेसन में हम लोग को और डिटेल पढ़ना है, यहाँ ज़्यादा नहीं पढ़ना, ठीक है।